मध्यप्रदेश के दतिया में अतिप्राचीन श्री भारव मंदिर जिसे हम पंचव कवी की टोरिया के नाम से जानते हैं वहाँ पुजारी और सेवादरों के बीच विवाद गहराता जा रहा है श्रधालो और सेवादरों का आरूप है कि मंदिर के पुजारी का मनमाने रवये के कारण मंदिर में सेवा और पूजा का कारिय नियमित रूप से नहीं हो पा रहा है जो साधक बाहर से अनुष्ठान और साधना करनी यहां ठहरते हैं, उनसे पुजारी की ओर से पैसा लिया जाता है इतना ही नहीं, यहां यग्य अनुष्ठान और दर्शन के नाम पर भी जबरन पैसा वसूला जाता है इसका विरोध करने पर मंदर के पुजारी मुख्य द्वार पर ताला लगा देते हैं जो कई दिनों तक बंद रहता है जिस वज़े से बाहर से आने वाले भक्त साधक और श्रद्धालू परिशान होते हैं पंचम कवी की टोरिया पर पुजारी और सेवादरों के बीच हो रहे विवाद की जब परताल की गई तो पता चला कि मंदिर में आने वाले श्रद्धालू भक्त और सेवादरों ने मंदिर में अपना स्वामित्व जता रहे पुजारियों के मनमानी और असमाजिक रविये को लेकर पुलिस और प्रशासन सहीद बखाइदा सीएम को भी ऑनलाइन शिकायत की है सीवादर और भक्तों का आरोप है कि मंदिर के पुजारी असमाजिक तत्वों को मंदिर मिलाकर जगडा फसाद करते हैं लोग डरे हुए हैं और भैभीत हैं इसलिए सामने आने से डर रहे हैं मामले की अगर जांच हुई तो निश्चित ही कोई बड़ा खुलासा होगा मंदिर में श्री श्रीव भैरव एवं श्री यंत्रपर देवी मा तारा मा का अतिप्राचीन मंदिर है इसके अलावा हनुमान मंदिर और अन्य हिंदु देवी देवताओं की भी यहां पूजा की जाती है कंवार मंदər और ज्याद और नहीं दो तो हो गाली करते को हा दो種 hook ताला कि ह्या daha मंदिर पीडियों कि हमारे मंडिर को ने कर आए जैया लोग आती थे पैसे मंदिर घृतार afterwards यहजांद कुछ नहीं करने लगे कौन लोग हैं ये लोग जे स्वारव कब्जू मादब भारगव भायन स्रीकांद कब्जू और पुजारी दो रइस्टर ने पुजारी तो आते नहीं थे अभी अभी अबने सिकायत की जब अभी इनको पता चला होगा कुछ तो इन लोगों ने दो दिन से सफाई करवा दी जब से कुछ नहीं करवाया था सर